નમસ્તે વિદ્યાર્થી મિત્રો, excellenteducation ચેનલ પર આપનું સ્વાગત છે. આજે આપણે અભ્યાસ કરીશું swadhyaypothi ભાગ 3, dhoran 8, વિષય હિન્દી, પાઠ 4, ઉઠો ધરા કે અમર અમર સપૂતો. તો ચાલો અભ્યાસ શરૂ કરીશું. જો તમે ચેનલ પર નવા હોય, ચેનલ સબસ્ક્રાઈબ ન કરી હોય તો ચેનલને જરૂરથી સબસ્ક્રાઈબ કરી લેજો, જેથી કરીને નવા વિડીયોના અપડેટ તમને તરત જ મળ્યા રહે અને વિડીયોમાં શરૂથી લઈને અંત સુધી બન્યા રહેજો, જેથી કરીને મોસ્ટ આઈએમપી પ્રશ્નોની ચર્ચા જે કરીએ એ મોસ્ટ આઈએમપી પ્રશ્નો તમને ખ્યાલ આવે અને વિડીયોના અંતમાં જે આજની ટિપ્સ હોય તે પણ તમે જાણી શકો. તો યાદ રાખવાની દરેક વિડીયોમાં દરરોજે દરરોજ અલગ અલગ ટિપ્સ હું આપું છું અને આજની ટિપ્સ તો જે છે એ અત્યાર સુધીના બધી જ ટિપ્સમાં સૌથી બેસ્ટ રહેવાની છે. તો પાઠ 4, પ્રકરણ 4, ઉઠો ધરા કે અમર સપૂતો. પ્રશ્ન 1, निम्नलिखित पंक्तियों का भावार्थ स्पष्ट कर लिखिए। 1, कली कली खिल रही इधर, वह फूल फूल मुस्कुराया है, धरती माँ की आज हो रही नई सुनहरी काया है। तो भावार्थ આવશે, इधर उद्यान में कलियां खिल रही हैं और प्रत्येक फूल मुस्कुरा रहे हैं। सारे देश में स्वतंत्रता के सूर्य का प्रकाश फैला हुआ है। ऐसा लगता है जैसे भारत माता का शरीर आज सुनहरा हो रहा है। 2, सरस्वती का पावन मंदिर, शुभ संपत्ति तुम्हारी है, तुम में से हर बालक इसका रक्षक और पुजारी है। तो इसका भावार्थ सही भावार्थ आएगा। और ये जो है मोस्ट आईएमपी है, इसका भावार्थ एग्जाम में आने वाला है, आप कर लीजिएगा। भावार्थ, कई देश के बालकों से कहते हैं कि हमारा देश सरस्वती का पवित्र मंदिर है, यहाँ की कल्याणकारी सारी विद्याएं ही तुम्हारी संपत्ति है। तुम में से प्रत्येक बालक इस विद्या मंदिर का रक्षक और पुजारी है। प्रश्न 2 अ, संक्षिप्त में उत्तर लिखिए। 1, नई प्रातः है, नई बात है, नई किरण है, नई ज्योति का अर्थ स्पष्ट कीजिए। तो इसका अर्थ होगा, आज़ादी की नई सुबह में नई चर्चाएं हो रही है, नए विचारों की किरण फैल रही है, सब अपने जीवन में नए प्रकाश का अनुभव कर रहे हैं। यानी कि जब आज़ादी मिली तो सबके अंदर एक रोशनी आ गई, एक किरण आ गई, एक स्फूर्तिलापन आ गया, ऐसा यहाँ हमें समझाया गया है। 2, कवि नया राग कहाँ भरने के लिए कर कहते हैं, क्यों? कवि देशवासियों के जीवन में नया उत्साह भरने के लिए कहते हैं, क्योंकि नए उत्साह से नए प्राणों का संचार होगा, मुरझाए फूल मुरझाए हुए फूलों को नई मुस्कान मिलेगी और उन्हें फिर खिलने का मौका मिलेगा।
तीन, हमें रक्षक और पुजारी कर कर क्या करना चाहिए? बनकर क्या करना चाहिए? कवि देश के बालकों से कहते हैं कि हमारा देश सरस्वती का पवित्र मंदिर है। यहाँ की कल्याणकारी सारी विद्याएं ही तुम्हारी संपत्ति है। तुम में से प्रत्येक बालक इस विद्या मंदिर का रक्षक है और पुजारी है। तुम्हें यहाँ ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाने हैं और नए युग का आह्वान करना है। चार, कवि नव युग का आह्वान किस प्रकार करना चाहते हैं? जवाब, कवि ज्ञान के सैकड़ों दीपक जलाकर नवयुग का आह्वान करना चाहते हैं। प्रश्न दो ब, प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एक, कवि धरा के अमर सपूतों से क्या चाहते हैं? जवाब, सदियों की गुलामी के बाद हमारे देश को स्वतंत्रता मिली है। कवि चाहते हैं कि देश के युवक स्वतंत्रता के बाद देश का निर्माण, नवनिर्माण करें। वे लोगों के जीवन में नया उत्साह भरे, उनमें नए प्राण का संचार करें, युग युग के मुरझाए फूल को नई मुस्कान दे, अपनी मंगलमय वाणी से संसार रूपी उद्यान को गुंजित करें। वे तरह तरह का ज्ञान प्राप्त करके देश का भविष्य उज्जवल उज्जवल बनाए। इस प्रकार कवि महेश्वरी की धरा के सपूतों ने अनेक अपेक्षाएं रखते हैं। दो, देश के नवनिर्माण के लिए आप क्या क्या करना चाहिए? जवाब, देश के निर्माण का कार्य करना अपना कर्तव्य समझता हूँ। इसके लिए मैं अपने मोहल्ले के एक मित्र मंडल की स्थापना करूँगा। इस मित्र मंडल के माध्यम से साक्षरता का प्रसार किया जाएगा। निर्धन परिवारों के विद्यार्थियों को पाठ्य पुस्तक दी जाएगी। हम अपने मोहल्ले में एक वाचनालय खोलेंगे। यहाँ बैठकर लोग अखबार पढ़ सकते हैं। मंडल की तरफ से वृक्षारोपण किया जाएगा और समय समय पर आरोग्य शिविर लगाई जाएगी। तो इस तरफ देश का नवनिर्माण के लिए हम कार्य कर सकते हैं। तीन, इस कविता में कौन सी बात है जिन्हें तुम बहुत तुम अपने जीवन में उतारना चाहोगे? तो जवाब, इस कविता में बहुत सी ऐसी बातें हैं जो मैं अपने जीवन में उतारना चाहूँगी। मैं अपने देश से प्रेम करूँगी, मैं अपने देश के लिए जीऊँगी, मैं सारे देशवासियों को अपना मानूँगी, मैं खून बनकर लगातार पढ़ूँगी और मैं खूब मन लगाकर पढ़ूँगी। पढ़ लिख कर ज्ञान का उपयोग देश की सेवा में करूँगी। मैं ऐसा काम करूँगी जिनसे देश का गौरव बढ़े।
मैं देश की रक्षा करने में कभी पीछे नहीं हटूंगी। प्रश्न दस, कविता को पढ़कर नीचे दिए प्रश्नों के उत्तर लिखिए। तो यहाँ कविता है, आप पढ़ लीजिएगा, हम डायरेक्ट प्रश्नों के उत्तर देखेंगे। सही विकल्प चुनकर बॉक्स में टिक्का निशान कीजिए। एक, प्रकृति के हर एक स्वरूप में हमें ईश्वर की अद्भुत शक्ति के दर्शन होते हैं। कौन सी पंक्ति का भावार्थ है? तो जवाब ए, बात बात में पाओगे तुम ईश्वर की चतुराई को, ये पंक्ति का भावार्थ दिया है। दो, सूर्य चंद्र उदाहरण के अनुसार कौन सी जोड़ कविता में नहीं है? तो सूर्य चंद्र अनुसार ध्यानवान, ये जोड़ जो है कविता में नहीं है, यानी जवाब आएगा डी। तीन, बादल के लिए इस कविता में कौन सा शब्द प्रयोग हुआ है? तो मंडल। प्रश्न चार, कविता को पढ़कर प्रश्नों के उत्तर लिखिए। एक, कवि ने इस हमसे ध्यान लगाकर क्या कर देखने के लिए कहा, क्यों? तो जवाब, कवि ने हमसे ध्यान लगाकर इस जगह की सुधराई को देखने के लिए कहा, क्योंकि ईश्वर की बनाई हर एक चीज़ में हमें चतुराई देखने को मिलती है। दो, कवि ने किसको शोभा की शोभा, किसकी शोभा को अद्भुत कहा, क्यों? कवि ने सूर्य चंद्र की शोभा को अद्भुत कहा है, क्योंकि वह बारी बारी से दिन और रात में आते हैं। तीन, दो दो पर्यायी शब्द लिखिए। तो ये जो है तरी पर्यायी शब्द या तो समानार्थी शब्द, ये मोस्ट टाइम भी है, आप कर लीजिएगा। ईश्वर तो परमेश्वर भगवान, फूल तो पुष्प कुसुम। चार, इस कविता में कौन कौन से तत्व समाविष्ट है? तो सूर्य, चंद्र, तारे, फूल, पक्षी, नदियाँ, सरोवर, झील, भंवरा, वर्षा व आदि जैसे तत्व समाविष्ट है। पाँच, इन कविता का योग्य शीर्षक दीजिए। इस कविता का योग्य शीर्षक है अद्भुत रचना ईश्वर की, या तो ईश्वर की अद्भुत रचना। प्रश्न चार, चित्र के आधार पर अपने शब्दों में कविता लिखिए जिनमें इन शब्दों का प्रयोग हुआ हो, यानी कि रंग बिरंगी, तितली, प्यारी, बच्चों, खून, पौध, फूल, पौधा, पौधों और बगीचे। तो इसका इस्तेमाल करते हम कविता लिखेंगे। तितली रानी तितली रानी, कितनी प्यारी कितनी सयानी, रंग बिरंगे पंख सजीले, लाल गुलाबी नीले पीले, फूल फूल पर जाती हो, गुनगुन गुन गाती हो, काली काली कली कली पर मंडराती हो, मीठा मीठा रस पीकर उठ जाती हो।
अपने कोमल पंख दिखाती हो, सबको उनसे सहलाती हो। तितली रानी तितली रानी, कितनी सुंदर तितली रानी, इस बगिया में आ, आना रानी, तितली रानी तितली रानी। तो इस तरह आप भी कोई भी कविता यहाँ लिख सकते हैं। अगर आपको दूसरी कविता नहीं लिखनी तो ये भी डायरेक्ट लिख सकते हैं। प्रश्न पाँच, निम्नलिखित वाक्यों में से संज्ञा पहचान कर उसका जातिवाचक संज्ञा में परिवर्तन करके वाक्य फिर से लिखिए। तो यह भाववाचक संज्ञा के रूप दिए हैं। एक, बच्चे प्रार्थना करते हैं। दो, नदी की चौड़ाई अधिक है। जातिवाचक, बच्चों की प्रार्थनाएं बेकार नहीं जाती। भारत में नदियों की चौड़ाई अधिक है। अब उसके वाक्य में प्रयोग कीजिए, करेंगे या तो वाक्य लिखेंगे। एक, क्या तुम यह जिम्मेदारी उठाओगे? जवाब, कोई भी यह जिम्मेदारियां उठाने के लिए तैयार नहीं है। दो, संतुष्ट व्यक्ति खुशी से भर उठा। जवाब, उसके जीवन में बहुत सारी खुशियां आई। तीन, मेरी दुआ आपके साथ है। जवाब, माँ की दुआ कभी बेकार नहीं जाती। चार, विज्ञान ने दूरी कम की है। हवाई जवाब, हवाई जहाज ने कई देशों की दूरियां कम की है। पाँच, मैं प्रार्थना करता हूँ। जवाब, मैं प्रार्थनाएं का बच्चों की प्रार्थनाएं काम कर गई। प्रश्न छः, अ, शब्दकोश का उपयोग करके नीचे दिए गए शब्दों के तुरंत बाद आने वाले शब्द लिखिए। कमल तो कमला, गुरु तो गुरुआई, बालक तो बालकनी, पुष्प तो पुष्पक, सिपाही तो सिपाही। तो ये क्वेश्चन भी मोस्ट टाइम भी है, आप ये ज्ञात कर लीजिएगा। सिक्स, ज्ञान तो ज्ञात। सेवन, प्रारंभ तो प्रारंभन। चार, निर्माण तो निर्माणांतन निर्माणांतर्गत। धरती तो धराना, सरस्वती तो सर्व। प्रश्न छह ब, आपके चित्र में आप कौन कौन से गुण देखना चाहते हैं, वे इस शब्द पहेली से खोज कर लिखिए। यहाँ शब्द पहेली में कौन कौन से शब्द हैं वो हम देखेंगे। पहला है सत्यनिष्ठा, ये भी मोस्ट टाइम भी है, ये सिर्फ शब्द पूछे जाते हैं। पहला है सत्यनिष्ठा, तो यहाँ पहला आएगा सत्यनिष्ठा। दूसरा ईमानदारी, तो यहाँ खड़ा है ईमानदारी। ज्ञानी, तो यहाँ आया है ज्ञानी। हसमुख, तो यहाँ पे है हसमुख, यहाँ है हसमुख। धैर्यवान, तो यहाँ है धैर्यवान, सहनशीलता तो ये खड़ा है और समझदार तो लास्ट में है। तो इस प्रकार जो है ये क्वेश्चन ये हर एक परीक्षा में पूछा जाता है। तो विद्यार्थी मित्र, आज का अभ्यास खत्म होता है। वीडियो पसंद आए हो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर से कीजिएगा और अपने दूसरे मित्रों को भी शेयर कीजिएगा। आज की टिप्स है कि हमें हर रोज़ पाँच मिनट निकाल के पढ़ाई करनी चाहिए। पढ़ाई कैसी करनी है तो फास्ट लर्नर, जो आपको पूरे दिन स्कूल में पढ़ाया हो वो एक बार पाँच मिनट में पेज फेर के आप देख लेना और फिर आंखें बंद करके उसको रिपीट करना। तो पाँच मिनट देखना है और पाँच मिनट रिपीट करना है। तो ये हो गया फास्ट लर्नर। तो फास्ट लर्नर या तो स्पीड लर्नर जो होता है वो कभी भी पढ़ा हुआ या याद किया हुआ भूल जाता नहीं है। तो इससे क्या होता है तो हमारा माइंड शार्प होता है और याद शक्ति बढ़ती है। तो मैं आशा रखती हूँ कि आप ये जो टिप्स है वो ट्राई करेंगे और कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर से लिखेंगे कि आपको ये कैसा लगा। Thank you.